Hey guys welcome back to my channel मैं हूँ परी। सो आज मैं अरेंज करने वाली हूँ अपने न्यू पेंसिल पाउच को, जो कि यूनिकॉर्न वाला है। ये पर्पल कलर का है, जिसमें लिखा हुआ है time to be a unicorn and एक क्यूट सा यूनिकॉर्न भी बना हुआ है एंड बैक साइड भी सेम प्रिंट है और इसकी जो चेन है वो रेड कलर की है, कुछ इस टाइप की। एंड अब इसको मैं ओपन कर लेती हूँ। इसी इसमें बहुत सारे कंपार्टमेंट्स है। पहले इसे अच्छे अच्छे से ओपन कर लिया है मैंने। एंड यहाँ पे एक नीचे कंपार्टमेंट ऊपर, फिर यहाँ पे पेन रखने के लिए बहुत अच्छी क्वालिटी एंड मोटे मोटे कंपार्टमेंट्स दिए हुए हैं उन्होंने। एंड फिर बैक साइड में मुझे दिया हुआ एक और कंपार्टमेंट तो लेट्स गेट स्टार्टेड सबसे पहले मैं रखने वाली हूँ अपने हाइलाइटर जो कि फैब्रिक कास्टल का मेरे पास लेमन येलो वाला हाइलाइटर मैंने सबसे पहले रखा। अब मैं रखने वाली हूँ पर्पल कलर का सेलो का हाइलाइटर जो मैं रख लेती हूँ जल्दी से अपने पाउच में। और अब मैं रखने वाली हूँ कैमलिन का ब्लू हाइलाइटर। ये बहुत ही क्यूट सा हाइलाइटर है ब्लू कलर का। एंड अब मैं अब मैं रखूँगी जो स्पेस आप देख सकते हो थ्री तीनों हाइलाइटर रख लिया। अब यहाँ पे एक स्पेस बची है, इसमें मैं रखूँगी जो कि सभी के पेंसिल बॉक्सेस या पाउचेज में होता है शार्पनर। ये बेसिक सा ब्लू शार्पनर है, मैं रख लेती हूँ। एंड इसके बाद मैं रखूँगी क्यूट सा काऊ वाला इरेजर, ये बहुत ज़्यादा क्यूट है। एंड अब इधर साइड में जो जगह है वहाँ पे मैं रखूँगी स्टिकी नोट्स। मेरे पास बहुत क्यूट क्यूट कलर के स्टिकी नोट है, तो आप देख सकते हो। और सबसे पहले मैं रखने वाली हूँ यहाँ पे डार्क पिंक कलर का, जो कि मैं यूज़ कर चुकी हूँ, बहुत कम स्टिकी नोट बचे हैं उसमें। एंड ये येलो कलर का, जो येलो कलर का है ना ये गाइज आपने नोटिस कर ही लिया होगा कि ये जो हाईलाइटर है उससे बहुत हद तक कलर मैच हो रहा है। Blue blue highlighter blue highlighter के जस्ट बगल में मैंने अपने शार्पनर और इरेज़र वगैरह रख लिए हैं। और अब मैं रखने वाली हूँ अपर वाले कंपार्टमेंट में अपना पैटर्न पेपर। ये मैंने खुद बनाया है, बोन्स वाला पैटर्न पेपर है। एंड अब मैं रखूँगी इसमें अपना एक और स्टिकी नोट जो कि है बहुत लाइट पिंक पीच कलर का, तो ये भी मैं रख लेती हूँ। एंड अब मैं रखूँगी नोट पैड जो मैंने खुद ही घर पे बनाया है, जो बहुत सारे कलर्स का है और बहुत क्यूट लगता है ये मुझे, ये भी जल्दी से मैं रख लेती हूँ। सो, अब मैं अब मेरा जो ये वाला कंपार्टमेंट था ना गाइस, ये पूरा कंप्लीट हो चुका है। मैं रखूँगी पेन पेंसिल वाला कंपार्टमेंट। तो यहाँ मैं सबसे पहले यहाँ पे एक स्पेस स्पेशल स्केल रखने के लिए दिया हुआ है स्पेस, जो डॉम्स की स्केल रख लूँगी मैं यहाँ पे। फिर अब मैं अपने पेन पेंसिल रखूँगी। तो मैं मोस्टली जेल पेन्स यूज़ करती हूँ। सो इतने सारे पेन्स हैं मेरे पास। तो सबसे पहले मैं रखूँगी ब्लैक पेन। तो ये मेरे पास यूनिमैक्स का ब्लैक जेल पेन है, तो मैं ये रख लेती हूँ सबसे पहले तो। एंड उसके बाद मैं रखूँगी एक black dot pen, because dot pen की भी ज़रूरत पड़ सकती है हमें। एंड अब मैं रखती हूँ अपने सारे ब्लू पेन्स, मतलब जो भी अब ब्लू पेन्स है वो। सबसे मेरे पास मेरे पास ये इम्प्रेशन पेन है, ये गोल्डन कलर का, ये ब्लू पेन है, डॉट पेन है ये। एंड इसके बाद मैं रखूँगी अपना रॉरीटो का ये बहुत ज़्यादा अच्छा पेन है गाइस, ये बहुत एक्सपेंसिव आता है बट ये बहुत अच्छा चलता है। फिर मैं रखूँगी यूनोमैक्स का fly max gel pen and इसके बाद मैं रखूँगी अपना, अपनी मैकेनिकल पेंसिल, बहुत ज़्यादा अच्छी चलती है, इसमें एक नीचे इरेज़र भी दिया हुआ है। एंड इसके बाद मैं रखूँगी एक्स ओ का मेरा फेवरेट गाइस, ये है एक्स ओ का जर्मनी जेल पेन जो बहुत ज़्यादा स्मूथ चलता है। इसके बाद मैं रखूँगी the last item of this compartment is correction pen जो कि फैबर कासल का है वाइटनर। इसकी ज़रूरत मुझे पड़ती रहती है तो मैं ये रख लूँगी। एंड मेरे अब पेन पेंसिल्स वाला कंपार्टमेंट भी डन है। एंड अब मैं बैक वाले कंपार्टमेंट में ज़्यादा कुछ नहीं रखूँगी, मैं इसमें रखूँगी कैमलिन के वैक्स क्रेयॉन्स। ओके, ये बहुत ज़्यादा क्यूट, मतलब इसमें मैंने क्यूट से स्टिकी नोट भी लगा लिया है, बनी वाइब्स। और मुझे मैप वगैरह करना होता है या फिर कुछ डेकोरेशन करनी होती है तो मैं इस कलर का यूज़ करती हूँ। अब मेरे को इस कंपार्टमेंट में एक और चीज़ रखनी है, वो है स्केच पेन। में कोई सा भी एक कोई अलग डेली अलग अलग कलर के स्केच पेन रखती हूँ, क्योंकि कभी अंडरलाइन करना होता है तो कभी कुछ हेडिंग डेकोरेट करके डालनी होती है, तो मैंने ये रख लिया। फिर मैं रखूँगी अपना फेवरेट एवोकाडो पॉपिट। एवोकाडो का ये पॉपिट मैंने खुद से अपने होम में बनाया है, जो बहुत ज़्यादा ईजिली कार्डबोर्ड और पेपर की हेल्प से मैंने बनाया और ये बहुत क्यूट है, तो मैंने ये भी रख लिया। अब मैं इसको कर लेती हूँ बंद। सो, यहाँ पे मैंने अपने पूरे जो भी स्टेशनरी थी, आपकी फेवरेट स्टेशनरी कमेंट में मुझे बताना इन इस जो जो मैंने इसमें रखा उनमें से। सो, अब मैं आपको मिलूँगी नेक्स्ट वीडियो के लिए, तब तक के लिए take care and bye bye. But एक बात तो मैं बताना ही भूल गई, make sure you subscribe my channel.